Please subscribe to the Creative World India channel and press the bell icon for watching latest upcoming videos.
Hello दोस्तों, आज फिर मैं आपके सामने आ गया हूं एक नए और कमाल के टॉपिक के साथ, how to use breadboard. आप में से काफ़ी सारे लोग Breadboard के बारे में जानते ही होंगे। ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है स्कूल, कॉलेज और इंजीनियरिंग के प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए। लेकिन काफ़ी सारे ऐसे भी लोग हैं जिन्हें Breadboard सही तरीके से यूज़ करना नहीं आता है, तो ये वीडियो उनके लिए ही है। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि Breadboard क्या होता है और इसे सही तरीके से कैसे यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए अगर आप जानना चाहते हैं Breadboard को सही तरीके से यूज़ करना। मैं संसार बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Creative World India चैनल पे। तो चलिए टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों, Breadboard कुछ दिखने में इस तरीके का होता है। ये एक रेक्टेंगुलर बोर्ड होता है, इसमें बहुत सारे टीनी होल्स बने हुए होते हैं मैट्रिक्स के फॉर्म में। किसी एक डायरेक्शन को आप रो या कॉलम मान सकते हैं। अगर आप इधर साइड साइड के टू लाइंस की बात करें, ये टू लाइंस ये जनरली यूज़ होता है पावर को कनेक्ट करने के लिए। यहाँ पे आप स्मॉल वोल्टेज डीसी कनेक्ट कर सकते हैं। आप इसमें मैक्सिमम 12 से 18 वोल्ट तक जा सकते हैं। करंट की हम बात करें तो इसमें 0.5 एम्पियर से ज़्यादा फ्लो नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ ये हीट होना शुरू हो जाएगा और ये मेल्ट हो जाएगा। तो इस बात का खास ध्यान रखिए कि ये इलेक्ट्रॉनिक टेस्टिंग बोर्ड है, टेम्पररी connection होता है इसमें, तो इसे हाई एम्पियर रेटिंग के लिए बिल्कुल भी यूज़ ना करें। ये कुछ साइड साइड के आपको टू रो दिख रहे हैं, ये हाफ लेंथ तक ये ऐसे इस डायरेक्शन में शॉर्ट किए हुए होते हैं। यहाँ से यहाँ तक शॉर्ट किया हुआ होता है और यहाँ से यहाँ तक अलग शॉर्ट किया हुआ होता है। वैसे ही यहाँ पे भी यहाँ से यहाँ तक अलग शॉर्ट किया हुआ होता है, यहाँ से यहाँ तक अलग शॉर्ट किया हुआ होता है। यहाँ पे आप एक लाइन को एज ए पॉजिटिव एंड एक लाइन को निगेटिव की तरह यूज़ कर सकते हैं। बीच के जो होल्स दिख रहे हैं वो जनरली यूज़ होते हैं component को कनेक्ट करने के लिए। आप इसमें तरह तरह के component को कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे डायोड, रजिस्टर, एलईडी, ट्रांजिस्टर और ये आईसी। हर component को इसमें अटैच करने का मेथड अलग-अलग होता है, आप इसे ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो बीच में जो होल्स दिए हुए होते हैं ये इस डायरेक्शन में शॉर्ट होते हैं, जस्ट इसके अपोजिट। अगर ये वर्टिकली ऐसे शॉर्ट है तो ये हॉरिजॉन्टली ऐसे शॉर्ट हैं। सारे रो इसमें अलग-अलग शॉर्ट किए हुए होते हैं।
ये अलग शॉर्ट किया हुआ होता है, ये अलग, और बीच में ये कुछ गैप दिख रहा होगा आपको, ये आईसी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। अगर आपको किसी आईसी को इसमें लगाना है तो आप इसे इस तरीके से माउंट कर सकते हैं। आईसी के पिंस टू लाइन में अरेंज किए होते हैं टिप टाइप पैकेज में, तो आप, आप एक लाइन को गैप के इस पार और एक लाइन को गैप के उस पार इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। ये होता है आईसी को सही तरीके से कनेक्ट करना। आप आईसी को इसी तरीके से कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करते समय आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इसके कोई भी पिन एक दूसरे से शॉर्ट नहीं होने चाहिए, अदरवाइज़ आपका आईसी तुरंत ही ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके सारे पिन्स अलग-अलग हैं। आईसी को निकालना बहुत ही ज़्यादा टफ होता है दोस्तों, इसमें बहुत सारे पिन्स होते हैं, तो आप इसे बहुत ही सावधानी से निकालिए, अदरवाइज़ ये आईसी ख़राब हो सकता है। दोस्तों अगर आपको कोई भी टू टर्मिनल डिवाइस में कनेक्ट करना है, जैसे कि एलईडी, डायोड और रजिस्टर हो गया, तो आप इसे इस तरीके से कनेक्ट करेंगे इस डायरेक्शन में। इसके एक पिन ऊपर होंगे, एक पिन इधर। अगर आपने गलती से इसे इस डायरेक्शन में कनेक्ट कर दिया तो ये शॉर्ट हो जाएगा। आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। मैं इसमें एक स्मॉल सर्किट को कनेक्ट करके और रन करके दिखाता हूँ दोस्तों। हमने इस पे एक एलईडी इस तरीके से लगाना है। आपको इसे इस डायरेक्शन में लगाना है, ऐसे आपको नहीं लगाना है वरना ये शॉर्ट हो जाएगा। इसके साथ हमें लगाते हैं एक रजिस्टर, इस जो कि इसके सीरीज में लगेगा। और पावर के लिए हम यूज़ कर रहे हैं ये एंड्रॉयड का एक छोटा सा कनेक्टर। दोस्तों इसके connection के लिए हमें यूज़ करना होता है इस तरीके का wire, male to male connector, या फिर आप किसी सिंगल स्ट्रैंड वायर का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये एक सिंगल स्ट्रैंड वायर है। मल्टी स्ट्रैंड वायर का आप यूज़ इसमें, इस Breadboard में बिल्कुल भी नहीं करेंगे। एक तो मल्टी स्ट्रैंड वायर थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और उसमें बहुत सारे स्ट्रैंड होते हैं जो कि एक दूसरे से टच होने के चांस होते हैं। इसके होल्स बहुत ही टीनी होते हैं, तो आप कोशिश कीजिए सिंगल स्ट्रैंड थिक वायर का ही यूज़ करें जो कि इसमें प्रॉपर तरीके से इसमें फिट हो जाए। इसके connection के लिए मैं यूज़ कर लेता हूँ ये टू वायर्स।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाइट वायर मैंने पॉजिटिव के लिए यूज़ किया है और ये ब्लैक वायर को बनाया है हमने ग्राउंड। ये एंड्रॉयड पोर्ट में भी इस तरीके का ही है। ये वाइट वायर इसके पैरेलल में हमने लगाया है, जो कि ये इस एलईडी के एनोड से शॉर्ट हो रहा है, और ये ब्लैक वायर हमने लगाया है रेजिस्टेंस के पैरेलल में। ये देख सकते हैं आप, उसी रो में कनेक्टेड है। और एलईडी और रेजिस्टेंस को के एक एक टर्मिनल को हमने लगाया हुआ है एक ही रो में। ये हो जाता है प्रॉपर connection किसी भी सर्किट का। अब इसे ऑन करते हैं हम, ऑन करते हैं हम इसमें कनेक्टर अटैच करते हैं। देखिए ये ऑन हो गया है। ये इस तरीके से आप कोई भी Breadboard को इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। आप इस कनेक्टर की जगह सिंगल स्टैंड वायर का भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी तरह के वायर आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रखिए कि वो थिक होने चाहिए, सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। ये आप मार्केट से परचेज़ कर सकते हैं, आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। ये Breadboard कनेक्टिंग वायर के नाम से मार्केट में बिकते हैं। आप कनेक्ट करने के लिए इस तरीके का वायर भी यूज़ कर सकते हैं। ये एक सिंगल स्टैंड वायर है, ये हुकअप वायर के नाम से मार्केट में बिकते हैं। इसे जनरली लोग मोबाइल की रिपेयरिंग के लिए यूज़ करते हैं, छोटे-छोटे स्मॉल स्पीकर्स, माइक को कनेक्ट करने के लिए।
दोस्तों, आप इस Breadboard के connection को अच्छी तरीके से सीख लीजिए, क्योंकि मेरे आने वाले लगभग बहुत सारे प्रोजेक्ट मैं इसी Breadboard पे आपको करके दिखाने वाला हूँ। अगर नहीं समझ पाया तो इस वीडियो को फिर से एक बार चला के देख लीजिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मैंने इस वीडियो में क्या-क्या बताना मिस कर दिया है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कर लीजिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है या फिर सजेशन है तो नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको रिप्लाई करने की। आप मुझे Facebook, Twitter और Instagram में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके बगल में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लीजिए। उसके बिना आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन बिल्कुल भी नहीं मिल पाएंगे। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी नॉलेजफुल कंटेंट के साथ। तब तक के लिए good bye, over and out and जय हिंद।